हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस Spanning tree protocol के पार्ट सिक्स में अभी हम जानते हैं rapid spanning tree protocol के बारे में। देखिए, जब Spanning tree protocol design किया गया उस समय पे हमारे पास जो बैंडविड्थ अवेलेबल थी वो बहुत ज़्यादा नहीं थी, इसलिए जो STP network 30 to 50 seconds लेता है कन्वर्जेंस के लिए। लेकिन जैसे जैसे हमारी एप्लीकेशंस बढ़ती गई और हमें हमारे पास बैंडविड्थ ज़्यादा अवेलेबल होने लगी तो ये 30 टू 50 सेकेंड्स का समय बहुत ज़्यादा लगने लगा। तो एक और प्रोटोकॉल बनाया गया जिसको बोला जाता है rapid spanning tree protocol. Rapid का नाम से ही पता है, यानी कि कुछ क्विकली वर्क करता होगा। और आई ट्रिपल ई ने इसको डिफाइन किया 802.1w स्पेसिफिकेशन भी इसको बोला जाता है आई ट्रिपल ई की। इसमें से कुछ पोर्ट स्टेट्स को हटा दिया गया, जैसे कि हमने देखा था कि पहले डिसेबल्ड पोर्ट स्टेट होती थी, ब्लॉकिंग, लिसनिंग, लर्निंग और फिर फॉरवर्डिंग में हमारा पोर्ट है वो आता था। लेकिन इनमें से Rapid Spanning Tree Protocol में RSTP में इन तीनों को हटा के एक लर्निंग स्टेज रखी गई, एक फॉरवर्डिंग स्टेज रखी गई और कोई भी ब्लॉकिंग स्टेज ना रख के एक अल्टरनेट स्टेट रख दी गई, जिससे कि उसको क्विकली, जैसे हमारी ब्लॉकिंग स्टेज से हम इसको फॉरवर्डिंग में लेके आते थे तो यहाँ पे हमें एस टी में, STP में इसको 50, 30 टू 50 सेकंड्स का समय लगता था, बट RSTP में ये समय घटा के बिल्कुल 3 हेलो टाइमर्स के बराबर यानी कि 6 सेकंड्स रख दिया गया है। तो बहुत क्विकली हमारा जो अल्टरनेट पोर्ट है, जो STP में ब्लॉकिंग पोर्ट कहलाता था और RSTP में अल्टरनेट पोर्ट कहलाता है, वो बहुत जल्दी हमारी फॉरवर्डिंग स्टेट में आ सकता है। तो क्योंकि इसमें से लिसनिंग की स्टेट खत्म कर दी गई है तो अल्टरनेट स्टेट से वो सीधा लर्निंग स्टेट में आएगा और लर्निंग स्टेट से सीधा फॉरवर्डिंग स्टेट में आ जाएगा विद इन 6 सेकेंड्स। तो इसको देखते हैं कि इसको कॉन्फ़िगर करने के लिए हमें क्या एफर्ट करने पड़ेंगे, या तो इसको अभी हम समझते हैं पैकेट ट्रेसर के द्वारा। तो पैकेट ट्रेसर में वही टोपोलॉजी बेस जो हमने पहले लिया था वही है, जिसमें से एक हमने अपना रूट ब्रिज बनाया था, जिसमें हमारी जो अगर हम चेक करें शो कमांड से शो स्पैनिंग ट्री, तो आप देखेंगे कि इसमें Spanning tree protocol enabled है आई ट्रिपल ई। और जो हमने लास्ट वीडियोस में इसमें कुछ चेंजेस किए थे, रूट ब्रिज बनाया, रूट आईडी, ब्रिज आईडी आपको दिख रही है। तो चलिए अभी हम स्विचेस में चेंज करते हैं, और तो चलिए इन स्विचेस में कुछ चेंज करते हैं। मैं इस स्विच पे जाता हूँ, स्विच 3 है जो हमारे केस में, एनेबल मोड में जाके यहाँ पे भी आपको शो स्पैनिंग ट्री दिखाता हूँ। तो देखिए अब हम इसमें कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाते हैं और Rapid Spanning Tree एनेबल करने के लिए कमांड लिखते हैं स्पैनिंग ट्री। इसके बाद क्वेश्चन मार्क से हेल्प लेते हैं, तो इसमें देखिए मोड आ रहा है एक कमांड, एक ऑप्शन, तो मोड ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं।
और मोड के बाद फिर क्वेश्चन मार्क लगा के, तो यहाँ पे दो ऑप्शंस मेरे पास अवेलेबल हैं, एक है पर VLAN Spanning Tree और एक है रैपिड पर VLAN Spanning Tree। तो देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि क्योंकि हम ऑलरेडी इस मोड में होते हैं, यहाँ पे हम सिस्टम एक्सटेंशन आईडी यूज़ कर रहे होते हैं, VLAN आईडी यूज़ कर रहे होते हैं, तो PVST यानी कि पर VLAN Spanning Tree पहले से ही हम कैपेबल होता है हमारा स्विच उसके ऊपर वर्क करने में, यानी कि हर VLAN के लिए एक सेपरेट Spanning Tree Protocol चल सकता है। अब हम Rapid Spanning Tree करने वाले हैं, यानी कि रैपिड पर VLAN Spanning Tree, और यहाँ पे आर लिखते हैं। इसके बाद कंट्रोल Z करके आपको दोबारा से शो Spanning Tree कमांड दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको आ जाएगा कि Spanning Tree enabled protocol RSTP, यानी कि Rapid Spanning Tree इस समय वर्क कर रहा है। तो यही काम मेरे को दूसरे स्विचेस के ऊपर जाके भी कॉन्फ़िगर कर देते हैं इनको भी, ताकि ये भी Rapid Spanning Tree को फॉलो करें। तो यहाँ पे भी कमांड Spanning Tree मोड और मोड के बाद हमारा जो भी हम प्रोटोकॉल रन करवाना चाहते हैं, इसी तरीके से तीसरे स्विच पे भी चलते हैं और यहाँ पे भी Spanning Tree मोड और हमारा Rapid Spanning Tree। इतना होने के बाद आप देखिए कुछ चेंजेस हो रहे हैं पीछे बैकग्राउंड में। Spanning Tree, rapid spanning tree सब में हमने एनेबल कर ली है और नेटवर्क हमारा फुल कन्वर्ज हो गया है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.